अस्सलाम वालेकुम। Narrine's Kitchen में आज मैं आप सबको साथ kolkata biryani की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट से बन जाती है। कोलकाता की बिरयानी की एक खासियत होती है कि यहाँ की बिरयानी में आलू डाली जाती है, जो कि बिरयानी की जान होती है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो फिर आइए बनाना शुरू करते हैं। chicken biryani के लिए यहाँ पर मैंने 800 ग्राम chicken ली हूँ, जिसे अच्छे से धो के साफ़ कर ली हूँ। पीसेस यहाँ पे मैंने थोड़ी सी बड़ी रखी हूँ। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ मैरिनेशन के लिए। सबसे पहले यहाँ पे एक कप दही डाल रही हूँ, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून होममेड गरम मसाला पाउडर, फ्राइड ऑनियन। यहाँ पे मैंने दो प्याज लेके पहले से ही पतले पतले स्लाइस में कट करके इसे फ्राई करके रख ली हूँ। आप भी पहले से फ्राई कर लेना, इससे काम आसान हो जाता है। थोड़ा सा पुदीना पत्ता, थोड़ा सा धनिया पत्ता, नमक one tablespoon, oil half cup, सबको अच्छे से मिला लेना है। Two teaspoon ginger garlic paste add करना है। इस टाइम पे मैं यहाँ आलू भी ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ तीन मीडियम साइज़ का आलू लेकर इसे इस तरह से स्क्वायर साइज़ में कट करके पहले से ही रख ली थी। इन सबको अच्छे से मिला लेना है। आप चाहे तो आलू को अलग से फ्राई कर ले और बाद में भी डाल सकते हैं लेयरिंग के टाइम पे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आज ऐसे ही डाल दे रही हूँ। इन सभी को मिला के मैं एक घंटे के लिए रख दे रही हूँ मैरिनेशन के लिए। chicken को मैरिनेट होते हुए एक घंटा हो चुका है। अब इसे मैं पती गैस पे चढ़ा देती हूँ पतीला को और इसे पकने के लिए रख देती हूँ। यहाँ हम chicken को 10 मिनट तक पकने देंगे। बीच बीच में एक दो बार चलाते रहना है ताकि chicken हमारा जले नहीं। दूसरी तरफ चावल के लिए पतीली में मैंने पानी चढ़ा दिया है। इसमें अब कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ। इससे चावल का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। ये मैंने शाह जीरा डाल दिया है, वन टीस्पून के लगभग है। दो दालचीनी के टुकड़े, दो बड़ी इलायची, इसको बीच से खोल दीजिएगा। दो स्टार फ्लावर, चार पांच छोटी इलायची, इसको भी बीच से मैंने तोड़ दिए हैं। पाँच छः लौंग, एक टुकड़ा जावित्री का, एक नींबू का जूस मैंने निचोड़ के रख लिए थे, उसको डाल रही हूँ। टू टीस्पून रिफाइंड ऑयल। पानी हमारा अच्छा से गर्म हो चुका है। अब चावल को डाल देती हूँ, जिसे मैंने पहले से धो के दस मिनट के लिए छोड़ दी थी।
यहाँ मैं 500 ग्राम के करीब चावल ली थी, इसे भी मैं पकने के लिए छोड़ दे रही हूँ। अब चलते हैं chicken की तरफ। chicken हमारा पकना शुरू हो गया है, इसे और थोड़ी देर पकने देंगे। चावल के हिसाब से मैं नमक डाल दे रही हूँ, जो मैं मिस कर दी थी। अब इसे पकने छोड़ दे रही हूँ। चावल सेवेंटी परसेंट जैसे पक चुका है, हमें इतना ही पकाना था, बाकी chicken के साथ दम में पक जाएगा। अब मैं इसका पानी निकाल देती हूँ। अब फटाफट से मैं बिरयानी के लिए एक स्पेशल मसाला रेडी कर ले रही हूँ। इसकी खुशबू से पूरा घर महक जाएगा। यहाँ पे मैं ये थोड़ी सी फ्राइड ऑनियन बचा ली थी, उसे ले रही हूँ और इसमें वन टीस्पून गरम मसाला और वन फोर्थ टीस्पून जैसा शुगर डाल रही हूँ और सबको अच्छे से मिला लूँगी। दूसरी तरफ chicken भी हमारा सेवेंटी परसेंट पक चुका है। अब हम लेयरिंग करेंगे। इसके लिए थोड़ा सा chicken मैं मसाला के साथ ही निकाल ली हूँ। अब इसमें पके हुए चावल ऐड कर रही हूँ। हाफ चावल डाल दी हूँ, अच्छे से फैला दे रही हूँ। इसके ऊपर जो मैं मसाला रेडी की थी वो डाल रही हूँ। थोड़ा सा कटा धनिया का पत्ता, थोड़ा सा पुदीना का पत्ता। अब बाकी का chicken रख दूँगी, फिर इसके ऊपर बाकी का बचा चावल डाल दूँगी। फिर से पुदीना धनिया का पत्ता डालना है। सेम प्रोसेस रिपीट करना है। बाकी बचा मसाला भी डाल देना है। अब इसमें ये मीठा अत्तर डाल रही हूँ। ये कोलकाता की बिरयानी में ज़रूर से डाली जाती है, इससे कमाल की खुशबू आती है। ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। दो से चार ड्रॉप डाल रही हूँ। थोड़ा सा केवड़ा वाटर, दो से तीन चम्मच। एक कटोरी में हाफ कटोरी जैसा दूध ली हूँ और उसमें जाफरान यानी पुलाव का कलर डाल के मिक्स कर ली हूँ, उसे भी इस तरह डाल दे रही हूँ। थोड़ा तीन से चार टेबलस्पून ऑयल, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। दूसरी तरफ गैस पे एक बड़ा सा तवा पहले से गरम करने रख दी थी, उसमें इस पतीले को रख दे रही हूँ। फिर इस तरह एक मोटा कॉटन का कपड़ा लेकर डेगची के ऊपर इस तरह ढक दे रही हूँ। फिर ढक्कन को बंद कर दे रही हूँ अच्छे से। पहले दो से तीन मिनट फ्लेम को हम हाई रखेंगे ताकि हमारा पतीला अच्छे से गर्म हो जाए। गर्म होने के बाद फिर इसे फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। बीस से पच्चीस मिनट के लिए दम पे रख देंगे, लो फ्लेम पे। बिरयानी हमारा अच्छे से दम होके पक चुका है। देखिए चावल हमारा कितना खिला खिला सा है। इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ।
बिरयानी के साथ खाने के लिए बहुत ही टेस्टी रायता बना रही हूँ। इसका बिरयानी के साथ कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है। इसके लिए 250 ग्राम मैं दही ली हूँ और इसमें वन टीस्पून के जैसे काला नमक डाल रही हूँ। हाफ़ टी स्पून भुना हुआ जीरा powder, half teaspoon black pepper powder, one fourth teaspoon सफ़ेद नमक, one fourth teaspoon sugar add कर रही हूँ। इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब इसमें थोड़ा कटा हुआ खीरा, टमाटर जिसका मैंने बीज निकाल लिए और प्याज इसमें डाल दे रही हूँ और अच्छे से सबको इस तरह से मिला लेना है। एक से दो कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया पत्ता कटा हुआ। इस तरह से सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लें। थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा मैं पानी ऐड कर रही हूँ और लेमन जूस वन टीस्पून के जैसे डाल रही हूँ। अब इस तरह की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। अब हमारा रायता बन के रेडी हो गया है, इसको निकाल ले रही हूँ। यह बिरयानी हमारा बन के रेडी हो गया है, रायता भी रेडी है। देखिए चावल के दाने कितने खिले खिले हैं, कलर भी परफेक्ट है और खुशबू तो माशाअल्लाह से बहुत बढ़िया आ रही है। अब तो मैं टेस्ट करने जा रही हूँ, मुझसे अब वेट नहीं होगा। आपको अगर अब तक की मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर से लाइक, शेयर और कमेंट करिएगा। मेरे तरीके से एक बार ज़रूर से बना के देखिएगा। और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमें INSTAGRAM और FACEBOOK में भी ज़रूर से फॉलो करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और ऑल बटन को भी दबा दें ताकि हमारा जब भी कोई वीडियो अपलोड हो आप तक ज़रूर से पहुंच जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।